दोस्तों, इस वीडियो में देखेंगे 2023 की 10 सबसे ज्यादा नापसंद की जाने वाली हिंदी फिल्मों के बारे में, जिसे दर्शकों ने सिरे से नकार दिया था। तो इस लिस्ट में नंबर 10 पर आता है फिल्म चंद्रमुखी 2। यह फिल्म चंद्रमुखी का सीक्वल था। फिल्म में काम किया था राघव लॉरेंस, कंगना रनौत, वदिवेलु, राधिका सरथ कुमार, लक्ष्मी मेनन, महिमा नाम्बियार, राव रमेश। डायरेक्टर पी वासु के निर्देशन में बनी ये फिल्म 28 सितंबर 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 40 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर 9 पर आता है फिल्म कुत्ते। ये एक एक्शन फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था नसीरुद्दीन शाह, तब्बू, अर्जुन कपूर, कोंकणा सेन शर्मा, कुमुद मिश्रा, राधिका मदान, शार्दुल भारद्वाज। फिल्म के निर्देशक थे आसमान भारद्वाज। ये फिल्म 13 जनवरी 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 35 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 4 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर 8 पर आता है फिल्म तेजस। ये एक सरकारी प्रोपेगेंडा फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था कंगना रनौत, अंशुल चौहान, वरुण मित्रा, आशीष विद्यार्थी, विशाख नायर ने। फिल्म के निर्देशक थे सर्वेश मेवाड़ा। ये फिल्म 27 अक्टूबर 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 60 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 5 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर 7 पर आता है फिल्म गुमराह। ये भी एक एक्शन फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था आदित्य रॉय कपूर, मृणाल ठाकुर, रोनित रॉय, वेदिका पिंटो, मोहित आनंद, दीपक कालरा, नवनीत कौर थिंग ने। फिल्म के निर्देशक थे वर्धन केतकर। ये फिल्म 7 अप्रैल 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 25 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 10 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर 6 पर आता है फिल्म गणपत। ये भी एक एक्शन फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था टाइगर श्रॉफ, अमिताभ बच्चन, कृति सेनन, एली अवराम, रहमान, जमील खान, गिरीश कुलकर्णी, श्रुति मेनन, जियाद बाकरी ने। फिल्म के निर्देशक थे विकास बहल। ये फिल्म 20 अक्टूबर 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 150 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 14 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर 5 पर आता है फिल्म शाकुंतलम। ये एक मिथोलॉजिकल पौराणिक फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था सामंथा, देव मोहन, अल्लू अरहा, सचिन खेडेकर, कबीर बेदी, डॉक्टर एम मोहन बाबू, प्रकाश राज, मधुबाला, गौतमी, अदिति बालन, अनन्या नागल्ला, जिशु सेनगुप्ता ने। फिल्म के निर्देशक थे गुनाशेखर। ये फिल्म 14 अप्रैल 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 20 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी।
दोस्तों, इस सूची में नंबर चार पर आता है फिल्म स्पाई। ये एक जासूसी वाली फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था निखिल सिद्धार्थ, ऐश्वर्या मेनन, अभिनव गोमातम, सान्या ठाकुर, जिशु सेनगुप्ता, नितिन मेहता, रवि वर्मा ने। फिल्म के निर्देशक थे गैरी बी एच। ये फिल्म 29 जून 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 30 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 21 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर तीन पर आता है फिल्म सेल्फी। ये एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था अक्षय कुमार, इमरान हाशमी, नुसरत भरूचा, डायना पेंटी ने। फिल्म के निर्देशक थे राज मेहता। ये फिल्म 24 फरवरी 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 110 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 23 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर दो पर आता है फिल्म शहजादा। ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था कार्तिक आर्यन, कृति सेनन, मनीषा कोइराला, परेश रावल, रोनित रॉय, अंकुर राठी, सचिन खेडेकर, शालिनी कपूर, अली असगर, अश्विन मुशरान ने। फिल्म के निर्देशक थे रोहित धवन। ये फिल्म 17 फरवरी 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट पैंसठ करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने सैंतालीस करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इस सूची में नंबर एक पर आता है फिल्म आदिपुरुष। ये एक एक्शन फैंटेसी फिल्म थी। इस फिल्म में काम किया था प्रभास, कृति सेनन, सैफ अली खान, सनी सिंह, देवदत्त नागे, वत्सल शेठ, तृप्ति तोरडमल ने। फिल्म के निर्देशक थे ओम राउत। ये फिल्म 16 जून 2023 को रिलीज हुई थी। फिल्म का बजट 500 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 350 करोड़ का कलेक्शन किया था। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई थी। दोस्तों, इनमें से कौन सी फिल्म आपने देखी है और कैसा लगा आपको? कृपया कमेंट्स में अपनी राय साझा करें और वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आपका कोई सुझाव हो तो वीडियो पर कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।